हाई दोस्तों मेरा नाम है सोही आज हम बात करेंगे चेक टाइम सॉफ्टरी के अंदर एक्सल शीट से हम लोग इंप्लोई को कैसे इंपोर्ट कर सकते हैं सबसे पहले चेक टाइम सॉफ्टरी को खोले कि यूजर नेम एंड पास्वार्ड उसके बाद लॉग इन उसके बाद जाएं अग Conservative यहां पए इमップर्ट में इंप्लोई हैं दीखिए सबसे पहले मैं इस सब को स्कूर्ड करकर के डिलीट कर लेंता हूं तो यह सारे employee delete होगे, अभी हमारे पास इस department के अंदर कोई employee नहीं है, इसमें भी कोई नहीं है, अभी हम लोग import करेंगे excel sheet से check time में, सबसे पहले import पे जाएए, हम लोग sample file download कर लेंगे जहां से format, इसके इंदर हमें सारा data fill करना है, आप कोई भी नाम दे दीजिए, जहां पे save करना है, वहां पे save कर दीजिए, मैं employee desk का नाम दे रहा हूँ, और इसे save करता हूँ, इसको close कर दीजिए, इसको भी close कर दीजिए, शॉफ्टर, सॉफ्टर का minimize करेंगे, और हम लोग जाएंगे हमारी file पे, इस file को फोल दीजिए, excel file आईए, यहां देखिए हमारे पास employee id और name, यह दो चीज़ें जरूरी है, बाकी सारा data optional है, आपके लिए, employee id और name आपको जुरूर फिल करना है, इसके बाना यह file नहीं जाएगी, excel के अंदर, शॉफ्टर के अंदर, बाकी सारे का सारा data optional है, हमारे पास data है, हम दूसरी file से copy करके यहां पे लेके आएंगे, मैं दूसरी file खोलता हम, जिसके अंदर employee का सारा data पढ़ा है, yes करते हैं से, तो यह देखिए employee id भी है, नाम भी है employee का, बाकी सारा data optional है, जिसका है, आप फिल कर सकते हैं, जिसका नहीं है, उससे छोड़ दीजिए, मैं यह सारा data copy कर लेता हूँ, यहां से, आप डाटा एंटर भी कर सकते हैं, जिस ध्यार रखिए आप कोई भी formula जा फिर कोई भी special character ग्यारा ना यूज़ करें हैं, तो यहां मैं paste कर लेता हूँ, यह सारा data हमारे पास paste हो गया, employee ID और name दोनों आगे हैं हमारे पास सब कुछ, और save करते हैं इस फाइल को, बंद करते हैं Excel फाइल को, इसको भी बंद कर देते हैं, अभी हम जाएंगे check time software में, उसके बाद employee पे department select करेंगे, जहां पर आपको import करना है, इंपोर्ट बटन पर क्लिक करेंगे, last time हमने sample download कि था, इस बार import करेंगे, file set कर लिए, जहां पर आपने save की है, हमारे पास यह file है, हमारी जो हमने अभी बनाई, open, यह देखिए, यह सारा data यहां पर आ गया, अब जैसे ही मैं save बटन पर क्लिक करोंगा, तो यह सारा data, software के database म save हो जाएगा, तो यहां देखिए, insert successfully, already exist zero, पहले से कोई भी नहीं था, इनमें से, अगर कोई पहले से होता हो जाता, new employee save, यह हमारे सारे के सारे employee, हमारे software के अंदर save होगे, अब जैसे इसको बंद करेंगे, तो यह software के अंदर सारे employee आ गए यहां पर, अगर आपको किसी भी employee को edit करना है, तो इस employee पर जाइए, double click कर दिए, employee का data पुल जाएगा, आप उसमें से किसी भी चीज़ को edit कर सकते हैं, एसी number, number ही रहेंगे, कोई भी alphabet इसके अंदर नहीं डाले, pay ID आप कुछ भी डाल सकते हैं, जैसे आपका payroll, software के अंदर ID है, ABC जापको कुछ भी, आप यहा पर है, तो ऐसे हम लोग data import कर सकते हैं, अगर हमें data export करना है, check time से, department को select कर दिए, उसके बाद export बटन पर click करेंगे, तो system एक file generate करेगा, और हम से पुछी है, कहाँ पर आपको file को save करना है, जहाँ पर चाहें आप, उसको save कर सकते हैं, कोई भी नाम दे दीजिए, save, तो यह हमारी file create हो गई है, बाहर जाएंगे चाहाँ से, software को minimize करेंगे, और उस file को आप देख दीजिए, खोल के, उसके अंदर वो सारा data आगया होगा, जिस department को हमने select किया था, यह दिखिए, यह हमारे पास, सारा data आगया है, एक्टल का, जो ह चेक्टाम से, एक्सल सीट को चेक्टाम के अंदर इंपोर्ट कर सकते हैं, या फर इसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं, thanks for watching.